पूर्य वीडियो को बिल्कुल इसकितना करें पूरा देखें और चैनल पर आहे हूँ पहली बार तू चैनल को सब्सक्राइब कर लें आपको उतादें उमस और भीसल गर्मी जेल रहे उत्तर प्रदेश के लोगों को जल्द रहात मिलने वाली है दरअसल मौसम विभाग ने आपको उतादें आज से कल तक प्रदेश के कई जिलों में जमाजम बारिस होने की समभाव ने जिता ही है इतना ही नहीं मौसम विभाग ने येलो अलेट जारी करते गज़ने चेताबनी में जारी की है को जिलो में भारी बरसाद के हालात बनाहे को ज़नी होने जल्द ब्र रहलेए येलो अलेट की चेताबनी जारी करती हूँ कहा गया है कि कहीं कहीं आत्ते देख भारी बरसाथ के हालाद बनाएं जारी चेताबनी में कहा गया है कि भारी बरसाथ के कारण पिरवाबित जिलों में निचले इलाकों में जल बराओ बिजली या तयात पिरवाबित होने जैसी द बलरामपूर सिरावस्ती वहराई लकिमपूर कीरी सीतापूर विजनाओर मुरादवाद रामपूर बरेली पिलीवी साजापूर बदाईयों और आसपास के इलाकों में बारिस की संबाबना आए इतना ही नहीं आपको उदादने की कल से परसों तक दिवरिया गोरकपूर सिरावस्ती सीतापूर हरदोई फरुक का बाद बाराबंगी कासगर मुरादवाद रामपूर बरेली पिलीवी साजापूर बदाईयों और आसपास की इलाखों में भारी बारिस हो सकती है इसी वीच आपको बदादे की भारत मौसम विवाग आई-मडी ने आपको दाने कल भारी से बहुत बारिस होगी मौसम विवाग ने आगले चार दिनों तक पच्छिमी हिमाले चेतर ऑउत्तर परदेश में भारी से बहुत बहुत बारिस होने के अनुमान प्रदेश की जिलों में यूपी के सारनपुर मेरड मुझपनगर अमरोहा मुरादवाद रामपुर पीलीवीद बलिया लकीम पुरुखीरी बिजना और जैसे कई जिलों में आज तेजबारिस होने की जानकारी दी जा रही है वीडियो के अंत में आपको उतादे की मौसम को लेकर ये भी खबर आ रही कि कई इलाकों में उमस की गर्मी तो खत्म हो गई लेकिन तेजबारिस से काफी तबाही देखने को मिली है कई राजियों में मुसलधार बारिस आपत बन कर आई है उत्तर प्रदेश में तीन से चार दिनों में तेजबारिस होने की संभावना जयता ही जा रही है आँचले मौसम बिज्ञान केंदर के निदिसक जपी गुपता का काईना है कि आपको उतादे कल से प्रदेश में मौसम बदल जाएगा राजधाई लखनव के कईजलों में आज बारिस होने के अनुमा लगा जा रहे आज राजधानी में बादल छाय हैं और प्रदेश भर में भारी बारिस होने के असार हैं उम्मीन करते हैं दोस्तों वीडिया आपको पसंद आई होगी